तो रागनी ऐसा क्या हो गया कि विवान इतना घद्राग है और आपके मतलब सको विवान मेरा भाई बहुत ही भोला है सच तो ही है तो बस मैंने उसको फिर से बेवकूफ बनाया जैसे एक बार पहले रेप केस था तो अभी उसको थोड़ा सा ओर डराया एक और केस की मतलब ऐ इसे हो जाएगा तो वो डर गया है भोला है शरीफ है और रागनी उतनी ही चालाक है तो बस रागनी मजे ले रही है विवान से तो देखना है कि विवान फिर से उसके बातों में मतलब फस जाता है कि नहीं फस जाता है तो रागनी को क्या लगता है और अजराब को फस गया जो हमने सीम शूट किया तो उसको यकीन हुए कि उसको यकीन हुए गलती हो गए और मैंने हमेशा अच्छी बहन की तरह दखाया कि मैं तुम्हारे साथ हुभाईया तुम्हारी बहन तुम्हारी रक्षा करेगी अच्छी बंदूग बंदूग अच्छी उसको यह लग रहा है कि उसके हाथ से मटर हो गया तो वो सब आप लोगों को देखना पड़ेगा तुम्हें रवील नहीं करूंगी कि वो कैसे हुआ पतलब क्या पूरा सीन है लिकन बस यह कि उसको ऐसे कर दिया आप लोग यह देख अच्छी आप लिए लिए अच्छी आप लोगों कि हर और अवरत को अपने ओपर गरव ना जगी मुझे तो बहुत है और एंजोई कीजिए आज का देर वैसे आज के दिन हमें हमेशा इंजोई करना जी अपनी हेल्थ का अपनी हर चीज का हमें ध्यान रखना चाहिए और ह होली आरी है होली खेलो खूब खेलो रंगों से खेलो प्यार से खेलो लेकिन पानी से मत खेलो अपी होली